तो नमस्कार दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे TBS Rider Disc Track वाले वेरियंट को अगर आप खरीते हैं 2021 में तो इस वीडियो मैं आपको बताऊंगा कि इस गाड़ी की न्यू प्राइस क्या है और अगर आप इस गाड़ी का फाइनेंस करवाते हैं तो इसमें मैं आपको दो फाइनेंस प्लान भी बताऊंगा दो साल और तीन साल की तो चलिए दोस्तो बिना देरी की इस वीडियो को शुरू करते हैं तो सबसे पहले दोस्तो गार हम बात करें इस गाड़ी के न्यू प्राइस की तो अगर आप इस गाड़ी को लेते हैं एंपी के रीबा सिटी से तो इस गाड़ी की एक सोरूम प्राइस होगी 82,700 रुपए जिसमें आपका आर्टी और चार जुड़ेगा 5,789 रुपए और इंसोरेंस का लगेगा 6,012 रुपए यानि कि सभी टैक्स और चार्जेस जोडने के बाद इस गाड़ी की टोटल आन रोट प्राइस निकल कर आती है 94,500 रुपए और दोस्तो जो इस गाड़ी की आन रोट प्राइस है वो हर सिटी के हिसाब से अलग-अलग हो सकती है तो आप हमें कमेंट करके जरूर बताएगा कि आपकी सिटी में रहते हैं अब अगर बात करें इस गाड़ी के फाइनेस डिटेल की तो इसमें मैं आपको दो फाइनेस प्लान बताऊंगा तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं इसके तीन साल वाले फाइनेस प्लान के बारे में तो अगर आप इस गाड़ी का फाइनेस के वाल तीन सालों के लिए कर बाते हैं तो इसमें अगर आप कम से कम डाउन पेमेंट तीस जार रुपे तक करेंगे तो इसमें आपका interest rate 9.7% लगाने पर आपका total loan amount 64,440 रुपए का बनेगा और इसमें आपकी मंतली किस्त बनेगी 2,070 रुपए की 3 सालों के लिए और इसमें आपको total loan amount pay करना होगा बया जो अजसर मिला के 74,520 रुपए आप अगर बात करें इस गाड़ी के 2 साल वाले finance plan के बारे में मतलब कि अगर आप इस गाड़ी का finance के बल 2 सालों के लिए कर बाते हैं तो इसमें भी अगर आप कम से कम 30,000 रुपए का down payment करेंगे तो इसमें आपको interest rate 9.7% लगाने पर आपका total loan amount 64,440 रुपए का बनेगा और इसमें आपकी मंतली किस्त बनेगी 2,965 रुपए की और इसमें आपको total loan amount pay करना होगा 71,160 रुपए का तो दोस्तो यही थे TBS Rider Disc Ruck Bali variant के finance plan और इसकी new price तो दोस्तो मैं आसा करता हूँ कि यह वीडियो आपको जरूर अच्छी लगी होगी अगर अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक जरूर कीजेगा और इसी तरह की वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजेगा धन्यवाद